Good morning students. Myself Hetal Pandya, your Hindi teacher from Shree L G Kakadia Secondary School. आज हम हिंदी GRAMMAR में कहावतें पढ़ेंगे। कहावतें और लोकोक्तियाँ सेम ही है। लोक में प्रचलित वे कथन जो लोक अनुभव पर आधारित हो उसे हम लोकोक्तियाँ या कहावत कहते हैं। इस, इसके पहले चैप्टर में हमने मुहावरे पढ़े थे। अभी हम कहावतें, मुहावरे और कहावतों में अंतर क्या है? तो मुहावरे अपना शाब्दिक अर्थ छोड़कर रूढ़ अर्थ ग्रहण कर लेते हैं। लोकोक्ति में लोक जीवन के किसी अंश की अभिव्यक्ति होती है। मुहावरा वाक्यांश है, जबकि लोकोक्ति संपूर्ण वाक्य है। मुहावरा वाक्य के आदि, मध्य या अंत में से कहीं भी आ सकता है, जबकि लोकोक्तियाँ वाक्य के अंत में ही आती है। मुहावरे में वाक्य के अनुसार परिवर्तन करना आवश्यक है, जबकि लोकोक्ति ज्यों की त्यों ही वाक्य में प्रयुक्त होती है। मुहावरे का प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं किया जा सकता, जबकि लोकोक्ति का प्रयोग स्वतंत्र रूप से कर सकते हैं। अब हम देखें कि लोकोक्ति में क्या है। कहावत का संबंध किसी न किसी घटना से हुआ करता है। लोग उस घटना से संबंधित कोई पंक्ति गढ़ ले, गढ़ लिया करते हैं और जब कभी वैसा प्रसंग आता है तब वे उस पंक्ति को दोहराकर घटना जनित बातों की पुष्टि करते हैं। जैसे यदि कोई किसी कार्य को बहुत ही सुंदर ढंग से प्रस्तुत करने की बात करे और प्रस्तुति का मौका देने पर कोई बहाना बनाए तो उसके बारे में कहा जाएगा, नाच न जाने आंगन टेढ़ा। अर्थात जब कोई विशेष अनुभव सामान्य जनजीवन में सबके मन और बुद्धि पर प्रभाव डालने में समर्थ हो जाता है, तब अनुभव का कथन कहावत का रूप धारण कर लेता है। कहावत लोक से संबंधित है, इसलिए इसका नाम लोकोक्ति भी है। लोकोक्ति शब्द दो शब्दों के मेल से बना है, लोक प्लस उक्ति, जिसका अर्थ है लोक में प्रचलित उक्ति या कथन। ऐसा कथन जो व्यापक लोक अनुभव पर आधारित हो, लोकोक्ति या कहावत कहलाता है। लोकोक्ति या कहावत मानव के अनुभवों की सुंदर अभिव्यक्ति है। यह वर्तमान पीढ़ी को पूर्वजों से उत्तराधिकार के रूप में प्राप्त होती है। इसमें गागर में सागर अथवा बिंदु में सिंधु भरने का अद्भुत गुण होता है। इनके प्रयोग से भाषा का सौंदर्य पूर्ण, स्पष्ट तथा प्रभावशाली हो जाता है।
हम कभी ना कभी लोकोक्ति या कहावत का उपयोग करते हैं। जब हमें लगता है कि ये सीधे सीधे नहीं मानता है, तब उसे हम ताने में भी लोकोक्ति या कहावत कह देते हैं। अभी हम कुछ प्रमुख कहावतें देखते हैं। अंत भले का भला, अच्छे काम का परिणाम अच्छा होता है। शैलेश कष्ट सहकर भी ईमानदारी से परिश्रम करता है, इसी कारण वह आज ऊँचे पद पर पहुँच गया। इसलिए कहा है अंत भले का भला। पहले सेंटेंस, उसके बाद इसका मीनिंग और उसके बाद वाक्य में प्रयोग। अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सिर भाजी टके सिर खाजा, यह कहावत है। इसका अर्थ है अयोग्य शासक के कारण कुप्रशासन, मतलब अयोग्य राजा होता है तो नगरी में अंधेर रहता है, ऐसा उस, उस अभी हम उसका वाक्य प्रयोग करते हैं। उस कार्यालय का कोई कर्मचारी काम नहीं करता क्योंकि वहाँ का अधिकारी ही भ्रष्ट है। चारों तरफ अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सिर भाजी टके सिर खाजा की बात है। अंधे पीछे कुत्ता खाए, अंधे पीछे कुत्ता खाए वो कहावत है। इसका अर्थ है काम करे कोई और फल कोई खाए। पिता ने दिन रात कमाई करके धन इकट्ठा किया और उसका बेटा मौज उड़ाते उड़ाते नहीं थकता, इसी को कहते हैं अंधी पीछे कुत्ता खाए। जब पछताए क्या, जब पछताए होत क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत। हमने कई बार ये कहावत सुनी है। हानि हो जाने पर पछताने से क्या लाभ। पहले तो बहुत समझाने पर भी तुमने परिश्रम नहीं किया, अब असफल हो गए तो आँसू बहाने लगे। क्या तुम नहीं जानते अब पछताए हो तो क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत। मतलब जो पछतावा हो रहा है उससे हमारा परीक्षा आती है तब हम अच्छे से मेहनत नहीं करते और जब रिजल्ट आता है तब हम रोने बैठते हैं। तो जब परीक्षा थी तब हमने अच्छे से काम किया होता तो ये कहावत हम पर लागू नहीं हो सकती। मार के पीछे भूत भागे, किसी की तरह से समस्या का हल करना, ये इसका मीनिंग है। जब समस्या हद से बढ़ जाती है तब सरल उपाय के बजाय कठिन या शिक्षात्मक रवैया अपनाना। इसके बाद है आंख का अंधा नाम नयन सुख, गुणों के विरुद्ध नाम होना। जो नाम है उसका कोई गुण नहीं होता है और उसके विरुद्ध होता है तो उसे कहते हैं आंख का अंधा नाम नयन सुख। उसका नाम तो है, सेंटेंस है, उसका नाम तो है वीर सिंह, मगर वह रात में चूहे से डर गया। उसे देखकर तो यही कह, कहा जा सकता है अंधे का आंख का अंधा नाम नयन सुख। इसके बाद है एक पंथ दो काज, एक साधन से दो काम होना।
आ, मैं दिल्ली नौकरी के साक्षात्कार देने के लिए गया था, वहाँ लाल किला आदि भी देखाया। इसे कहते हैं एक पंथ दो काज। आप यहाँ पे वाक्य बदल सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे वो वाक्य आप लिख भी सकते हैं और बोल भी सकते हैं। यहाँ पे किताब में जो भी लिखा है वो मैं समझाती हूँ। कंगाली में आट, आटा गीला, मुसीबत में और मुसीबत आना। व्यापार हेतु कल बैंक से रुपया उधार लाया था, वह भी चोरी हो गया। अभी ये इसको हम अभी के आ, समय के अनुसार बनाए तो आ, कोरोना की वजह से घर में बहुत सारी मुसीबत होती है, उसके ऊपर से और मुसीबत आ जाए तो हम बोल सकते हैं कंगाली में आटा गीला। मतलब एक मुसीबत तो है ही, उसके ऊपर दूसरी मुसीबत आ जाती है, तो उसे हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली। इसका अर्थ है दो व्यक्तियों की स्थितियों में अंतर होना। उस साधारण गायिका की तुलना लता मंगेशकर से करना उचित नहीं। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली। मतलब एक बड़े व्यक्ति के सामने एक छोटा व्यक्ति आ जाए और वह उसकी कंपैरिजन करे तो हम ये बोल सकते हैं कि कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली। क्लास में दो लड़के होते हैं, एक बहुत होशियार होता है और एक ठीक ठीक होता है, फिर दोनों में हरीफाई होती है। तो कोई भी मतलब क्लास वाला सोचेगा कि फर्स्ट वाला लड़का है वही फर्स्ट आएगा, तो उसमें हम बोल सकते हैं कि कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली। ईश्वर की उसके बाद है ईश्वर की माया, कहीं धूप कहीं छाया। इसका अर्थ है भाग्य की विचित्रता। कुछ लोग दूसरों के लिए मंदिर तथा धर्मशालाएं बनवाते हैं, कुछ अपने लिए एक समय का भोजन नहीं जुटा पाते। इसे कहते हैं ईश्वर की माया, कहीं धूप कहीं छाया। इसके बाद है चार दिनों की चांदनी फिर अंधेरी रात है। थोड़े समय का सुख, धन दौलत ऐश्वर्य पर गर्व नहीं करना चाहिए। जानते नहीं संसार के रीति चार दिनों में, चार दिनों की चांदनी फिर अंधेरी रात है। इसके बाद है घर की मुर्गी दाल बराबर। आसानी से, इसका मीनिंग है आसानी से प्राप्त हुई वस्तु को अधिक महत्व नहीं दिया जाता। अभी सेंटेंस, उसका भाई डॉक्टर है मगर वह बीमार हुआ तो शहर का दूसरे से दूसरा डॉक्टर बुलाया गया। इसे कहते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर। मतलब क्या है कि जो घर में अवेलेबल है उसको हम नहीं देखते और दूसरा दूसरे को बुलाते हैं या दूसरे को काम कहते हैं, तब उसे उसे बोला जाता है कि घर की मुर्गी दाल बराबर। घर का कोई सदस्य है वो अच्छे से अच्छा काम कर सकता है मगर हम किसी और को बोलेंगे तो उसका मतलब इतना महत्व नहीं दिया जाएगा तो उसको कहेंगे घर की मुर्गी दाल बराबर। इसके बाद है कांठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। इसमें है इसका मतलब है छल कपट तथा चालाकी से एक ही बार काम निकलता है। हम एक किसी को धोखा दे या किसी के चोरी करे तो एक या दो बार कर सकते हैं, तीसरी बार किसी भी इंसान को पता चल जाएगा तो फिर वहाँ आपकी चालाकी काम नहीं आएगी। एक बार तो सेंटेंस है, एक बार तो तुम मुझे धोखा देकर रुपये ले जा चुके हो, अब मैं तुम्हारी चिकनी चुपड़ी बातों में नहीं आ सक आ सकता क्योंकि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। काठ की हांडी मतलब क्या है कि जो मटका होता है उसके ऊपर जो एक बड़ा वाला हिस्सा होता है गोल, वो टूट जाए तो दोबारा मटके पर हम नहीं चढ़ा सकते। मतलब एक बार जो गलत बात हो जाए तो दूसरी बार हम उसका विश्वास नहीं करेंगे। उसके बाद है एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा मतलब कि एक दोष के साथ साथ दूसरा दोष भी लग जाता है। जैसे कोई शरारती भी है और उसके ऊपर रिजल्ट भी खराब आएगा तो उसको बोलेंगे एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, या ऐसा भी कह सकते ये तूफानी तो था ही, अब चोरी भी करने लगा, तो मतलब एक दोष है उसके ऊपर दूसरा दोष भी लग जाए तो उसे कहेंगे एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। इसके बाद है छछुंदर का सिर सिर में चमेली का तेल, अयोग्य व्यक्ति को अच्छी चीज़ मिल जाना। छछुंदर के सिर में चमेली का तेल, इसका मतलब इस कहावत का अर्थ है कोई अयोग्य व्यक्ति है उसको अच्छी चीज़ मिल गई। अब हम उसका सेंटेंस देखते हैं। मनोज को न पढ़ाने का काम आता है, न वह बीएड है, पर आज वह शिक्षक है। मतलब क्या है कि जो अयोग्य है उसे वह काम मिल गया है जो दूसरों को मिलना चाहिए। ऐसे लोगों के लिए कहावत का प्रयोग किया जाता है कि छछूंदर के सिर में चमेली का तेल। इसके बाद है जाको राखे साइयाँ मार सके न कोई, जिसका रक्षक भगवान है उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। कार गहरी खाई में गिर गई किंतु सभी यात्रालु सकुशल है। सच है, जाको राखे साइयाँ मार सके न कोई। डूबते को तिनके का सहारा। विपत्ति में जरा सी भी मदद किसी को उबार सकती है तो वो कहावत बोली जाएगी कि वह जीवन से निराश हो चुका है, तुम थोड़ा सा उत्साह दे दो, शायद उबर जाए, तो डूबते को तिनके का सहारा भी काफ़ी होता है।
नाम बड़े दर्शन छोटे, प्रसिद्धि अधिक किंतु तत्व कुछ भी नहीं। तुम्हारे विद्यालय की बहुत प्रशंसा सुन रखी थी, पर आकर देखा तो पढ़ाई का स्तर कुछ भी नहीं। इसी को कहते हैं नाम बड़े और दर्शन छोटे। आप यहाँ पे कोई भी उदाहरण ले सकते हैं कि कोई बड़ा व्यक्ति है मगर उसको एक छोटा काम भी नहीं आता हो तो उसके बारे में भी हम बोल सकते हैं। ना, उसके बाद है नाच न जाने आंगन टेढ़ा, गुण न होने पर बहाना बनाना या दूसरों को दोष देना। इसका वा, वाक्य है, अरे भाई तुम्हें गाना तो ठीक से नहीं आता और कभी तुम बता रहे थे, बता रहे हो हारमोनियम में, बजा रहे हो हारमोनियम में। यहाँ पे एक छोटी सी मिस्टेक है। इसी को कहते हैं नाच न जाने आंगन टेढ़ा। कोई विद्यार्थी होता है उसे स्टेज पर मतलब बातें बातों में बोल जाएगा कि मुझे तो बहुत अच्छा आता है, मैं डांस कर सकता हूँ, मगर स्टेज पे चढ़ा है तो बोलेगा नहीं मैं नहीं कर सकता। तो हम क्या कहेंगे, नाच ना आने जाने आंगन टेढ़ा, मतलब कुछ आता नहीं है तो किसी का दोष निकालेंगे। इसके बाद है बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, आने वाला दुख आकर ही रहता है। इसका अर्थ है तुम अपने अपराधों को कब तक छुपाते रहोगे, आखिर बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। इसके बाद हम कुछ और उदाहरण देखते हैं। मूर्खों में अंधों में काना राजा, तो मूर्खों में थोड़ा समझदार होना। इसका अर्थ है सारी आ, मतलब वाक्य बोलती हूँ। सारी कक्षा में कमजोर विद्यार्थियों के बीच वही तृतीय श्रेणी से पास हुआ है और प्रथम स्थान प्राप्त किया है। सच में वह तो अंधों में काना राजा है। मतलब सारे अंध हो, उसमें थोड़ा सा कोई देखने वाला थोड़ा सा हो तो उसे हम अंधों में काना राजा ऐसा बोल सकते हैं। मतलब आप देखो फर्स्ट आएगा उसको तो नाइन्टी परसेंट आते हैं। यहाँ पे क्या हुआ, तीसरी श्रेणी मतलब कि फिफ्टी से भी कम मार्क आए तो उसको हम अंधों में काना राजा ऐसा कह सकते हैं। उसके बाद है अकेला चना पहाड़ नहीं फोड़ सकता, कठिन काम अकेले आदमी के वश का नहीं है। देश को आज़ाद करवाने के लिए जब तक सब एकजुट नहीं होंगे तब तक कोई अंग्रेजों का बाल भी बांका न कर सका। किसी ने ठीक ही कहा है कि अकेला चना पहाड़ नहीं फोड़ सकता। इसके बाद है आ बेल मुझे मार, जानबूझकर झगड़ना या परेशानी मोल लेना। अपने अधिकारियों की पोल खोलकर तुमने आ बेल मुझे मार वाली बात कर ली, अब तो दिन रात तुम्हें तंग ही करेंगे। इसके बाद है आसमान से गिरा खजूर पर अटका, एक विपत्ति से छूटकर दूसरी में फंसना। सेंटेंस है माँ की बीमारी में उसका घर बिक गया और काम पर नियमित रूप से न जा पाया तो नौकरी भी छूट गई। इसे कहते हैं आसमान से गिरा खजूर पर आ अटका।
इसके बाद है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। दोषी या अपराधी व्यक्ति निर्दोष या निरपराधी हो को ही दोषी ठहराए। मतलब जो अपराधी व्यक्ति है वो निर्दोष को सजा दे, मतलब दोषी ठहराता है। एक तो उल्टी तरफ साइकिल चला रहे हो और खुद मेरी कार से आ टकराए, फिर भी दोष मुझे ही देते हो। वाह, उल्टा कोर चो उल्टा चोर कोतवाल को ही डांटे। उसके बाद है ऊँची दुकान फीका पकवान, नाम बड़े और दर्शन छोटे। अभी हमने इससे पहले ही पढ़ा था, फिर भी एक बार। अरे भाई, इस विद्यालय में अब पढ़ाई का स्तर कुछ नहीं है, केवल नाम ही नाम है। ठीक कहा, ऊँची दुकान फीके पकवान। आप कोई कपड़े या कुछ चीज़ खरीदने जाते हैं, पहले आपने बहुत नाम सुना होता है, उसके बाद जब जाए तब पता चलता है कि यहाँ पे तो ठीक ही है। इसके बाद है एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है। इसका अर्थ है एक ही बुराई पूरे समाज को बदनाम कर देती है। एक या दो छात्रों की कक्षा में शोर मचा रहे थे, पर सजा सारी कक्षा को मिली। सच ही है, एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है। उसके बाद है काला अक्षर भैंस बराबर, बिल्कुल अनपढ़। वाक्य है, यह तुम्हें कहानी पढ़कर क्या सुनाएगा, इसके लिए तो काला अक्षर भैंस बराबर है। कोई पढ़ा लिखा ना हो उसे आप पढ़ने को बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, काला अक्षर भैंस बराबर। इसके बाद है खुदा पहाड़ निकली चूहिया। परिश्रम बहुत करना पर लाभ कम मिलना। रात भर मेहनत करने पर भी पूरी मजदूरी न मिली। ठीक ही कहा है, खोदा पहाड़ निकली चूहिया। आप वाक्य में अपने आप से भी बना सकते हैं और आप अगर आप समझ हो गए हैं तो ही आप वाक्य बना सकेंगे। उसके बाद है गेहूँ के साथ घुन भी पिसता है। दोषी के साथ निर्दोष को भी सजा मिलती है, मतलब निर्दोष भी पिसता है। लाल बहादुर शास्त्री के मित्र बाग में आम तोड़ने गए, माली ने देख लिया तो उन्हें भी डांटा। ठीक ही कहा है कि गेहूँ के साथ गुंद भी पिसता है। छोटा मुंह बड़ी बात। जब मनुष्य अपनी औकात से बढ़ चढ़कर बातें करे, छोटा मुंह बड़ी बात मतलब क्या है, कोई भी मनुष्य अपनी औकात से बढ़ चढ़कर बात करता है तब उसे हम ये वाक्य बोल सकते हैं। इसके बाद है वाक्य, इसके बाद है जिसकी लाठी उसकी भैंस। शक्ति के सामने सबको झुकना पड़ता है। जिसके हाथ में लाठी होगी भैंस उसी की होगी। उसी तरह इसका वाक्य है जुगनू के पास पैसा भी है और सिफारिश भी, इसलिए ही उसे टेंडर मिल गया। यह बात सच है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस।
जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। उसका अर्थ है जो बहुत बातें बनाते हैं उनके, उनमें कर्मशीलता कम होती है। मतलब बातें ही करते हैं, काम कुछ नहीं करते, उसे कहते हैं गरजते हैं पर बरसते नहीं। अभी बारिश का मौसम है, जब बादल गरजते हैं तभी बरसते, ऐसा कोई फिक्स नहीं होता है। वाक्य हम देखें, रोहन कहता था कि दौड़ में नया रिकॉर्ड स्थापित करेगा, रिकॉर्ड तो दूर तीसरा स्थान भी नहीं मिला। सच है, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। थोथा चना बाजे घना, निकम्मा व्यक्ति बढ़ चढ़ कर बातें करता है। थोथा चना बाजे घना, इसमें हम, हम गुजराती में एक कहावत है, અડધો ઘડો અધૂરો ઘડો હોય ને છલકાય એમ। સેમ આ કહેવત છે એની કે थोथा चना बाजे घना। वाक्य, मुकेश अपनी समस्या का समाधान तो कर नहीं पाता, लेकिन अपने ज्ञान का वखान करते नहीं थकता। ठीक ही कया, कहा गया है, थोथा चना बाजे घना। दूर के ढोल सुहावने, लास्ट है दूर के ढोल सुहावने। दूर की वस्तुएं अच्छी दिखती है। આપણે આપણે ગુજરાતીમાં કહેવત છે દૂરથી ડુંગર રળિયામણા, સેમ એનું હિન્દી છે। इसका वाक्य है, टीवी के पर्दे पर अमेरिका की चकाचौंध देखकर कोमल को लगा कि वहाँ मज़े है, लेकिन अमेरिका जाने के बाद पता चला कि वहाँ जीवन इतना सहज नहीं है। दूर के ढोल सुहावने ही होते हैं। इसके बाद हम कुछ कहावतों के पिक्चर देखते हैं और उसे समझते हैं। मन चंगा तो कटोरी में गंगा। मन चंगा माने हम खुश है तो हम कहीं पे भी पुण्य कमा सकते हैं। जैसे हम मंदिर जाकर ही पूजा पाठ अर्चन करें तो ही पुण्य मिले, हम घर में बैठकर भी अच्छे से खुशी खुशी पूजा पाठ कर सकते हैं। तो मन चंगा मतलब मन तंदुरुस्त है तो हमें कहीं पे भी खुशी मिल सकती है। इसके बाद है नाच न जाने आंगन टेढ़ा, ये हमने आगे ही पढ़ा है। मतलब जो काम नहीं आता है उसको करने को बोलो तो वो दोष निकालते हैं। इसके बाद है घर की मुर्गी दाल बराबर, मतलब ये कहावत भी मैंने आगे पढ़ाई है कि घर का कोई व्यक्ति अच्छा हो मगर उसकी कोई कद्र नहीं होती है। इसके बाद है नौ दो ग्यारह होना। नौ दो ग्यारह होना मतलब है भाग जाना। अभी हम ये प्रकरण समाप्त करके भाग जाते हैं, ठीक है। आपने ये पढ़ा, आपको समझ में आया, आप देखो, न आए तो मुझे मुझसे बात कर लेना, ठीक है। यहाँ पर हम कहावत जो है वो कंप्लीट करते हैं।